जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर माह के 5 दिसंबर और 6 दिसंबर के सिंह राशिफल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए 5 दिसंबर और 6 दिसंबर का दिन कैसा रहने वाले हैं, जानेंगे इन दो दिनों के बारे में सब कुछ विस्तार से। आपकी व्यापार कैसा होगा, आपकी नौकरी कैसी रहेगी, आपका करियर कैसा रहेगा, स्वास्थ्य, प्रेम संबंध, शिक्षा, पारिवारिक जीवन, विवाह संबंध, सभी के बारे में हम विस्तार से बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया है, और पास ही बने बेल के आइकन को प्रेस कर दें। इससे हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेंगी। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में कौन सी तिथि है, नक्षत्र क्या बन रहे हैं, योग क्या बनेगा और चंद्रमा की स्थिति कैसी रहने वाली है। 5 दिसंबर की बात करेंगे। 5 दिसंबर शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, पूर्व भाद्रपद नक्षत्र रहेगा, वज्र नाम का योग है और शाम को सिद्धि नाम का योग बनेगा। ये गुरुवार का दिन है और चंद्रमा दोपहर तक कुंभ राशि में है, उसके बाद मीन राशि में प्रवेश करेंगे। सूर्य वृश्चिक राशि में है, ज्येष्ठ नक्षत्र में है। 6 दिसंबर की बात करते हैं, शुक्ल पक्ष की 10वीं तिथि है, उत्तर भाद्रपद नक्षत्र रहेगा और व्यतिपात नाम का योग बन रहा है और सिद्धि नाम का योग भी बन रहा है। ये शुक्रवार का दिन है। चंद्रमा मीन राशि में है, सूर्य वृश्चिक में और सूर्य का नक्षत्र ज्येष्ठ नक्षत्र है। अब इन्हीं ग्रह नक्षत्रों के आधार पर हम जानेंगे कि ये दो दिन किस तरह से आपके लिए खास रह सकते हैं, क्या कार्य आपको करना चाहिए, किन चीज़ों से आपको बचना चाहिए। तो दोस्तों, पहले तो 5 दिसंबर की यदि बात करें तो 5 दिसंबर को जो नवमी तिथि है, इस नवमी तिथि को महानंदा नवमी के नाम से जाना जाता है, जो इस मार्गशीर्ष माह में आती है। और इस दिन माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना की जाती है, व्रत किया जाता है, जिससे आपके पास सुख समृद्धि, धन और वैभव की कमी ना हो। इस व्रत को करने से माँ लक्ष्मी आपकी इन कमियों को दूर करती हैं और दरिद्रता का नाश करती हैं। इस दिन अगर आप असहाय लोगों की आ, को कुछ दान करते हैं, उनकी हेल्प आप करते हैं, उनकी सहायता करते हैं, तो आपको माँ लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु की आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। तो आप चाहें तो इस दिन व्रत रख सकते हैं, माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना कर सकते हैं। और शुरुआत आप माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना के साथ लेकिन ज़रूर करें। माँ लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा अर्चना करें, उसके बाद आप बताशे का भोग माँ लक्ष्मी को लगा सकते हैं। इसके अलावा 5 दिसंबर बुध भी अपनी राशि परिवर्तित कर रहे हैं, वृश्चिक राशि में प्रवेश कर रहे हैं, जिसका असर भी आपके ऊपर 5 दिसंबर से देखने को मिलेगा। और जो सिंह राशि वाले लोगों की बात है तो सिंह राशि वाले लोगों के लिए ये जो परिवर्तन होगा ये चौथे भाव में होगा, जो कि सुख का भाव है, माता का भाव है।
चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो चंद्रमा आपके आठवें भाव में है और चंद्रमा की स्थिति आपके लिए शुभ नहीं है इन दो दिनों में, लेकिन फिर भी जो और बाकी स्थितियाँ हैं वो आपके लिए इन दो दिनों को खास बना सकती हैं अगर आप थोड़ी सी सावधानी रखें। तो चलिए जान लेते हैं कि क्या सावधानी आपको रखनी है, क्या-क्या कार्य आपके इन दिनों में बनने वाले हैं। तो सिंह राशि वाले लोगों की बात करें तो आपको लगेगा कि आपको किसी सलाहकार, खास तौर से किसी बड़े व्यक्ति के मार्गदर्शन की ज़रूरत है और वो आपको देगा भी। आप शायद किसी चीज़ को लेकर या अपनी ज़िंदगी के किसी अहम फैसले को लेकर किसी दुविधा में रह सकते हैं और हो सकता है आपको ऐसा लगे कि आप इस परिस्थिति से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। तो इसके लिए आपको कोई बड़ा ही ऐसी सलाह देगा जो आपके लिए बेहद अच्छी रहेगी। तो उनकी सलाह के लिए उनको धन्यवाद भी बोलें और उनकी सलाह पर अमल करने का काम भी करें, जिससे आप जो ऐसी परिस्थितियाँ आपके पास हैं उनसे बाहर निकल सकें। आज आप अपने कार्यस्थल पर अपने काम से संबंधित किसी समस्या को लेकर किसी अधिकारी से बात कर सकते हैं। आप उनसे बात करके किसी तरह की मदद भी मांग सकते हैं। आपके लिए अच्छा होगा कि आप एक दो दिन इंतज़ार करें और जब तक कि सलाह के लिए आपको सही व्यक्ति ना मिले, या फिर अगर आपका बॉस आपकी मदद करने से इनकार कर दे, जिससे आप मदद मांग रहे हैं वो इनकार कर दे, तो आपको क्रोधित नहीं होना है, इस बात का ध्यान रखना है। क्रोध में, आवेश में आकर आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जो अच्छा नहीं होगा, जो आपके लिए विवादों की स्थितियों को बढ़ा सकता है। तो इस बात के आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा। यदि हम उन लोगों की बात करें जो काफ़ी दिनों से कुछ खरीदना चाह रहे हैं, यानी आप काफ़ी दिनों से कार खरीदने की सोच रहे हैं, बाइक खरीदने की सोच रहे हैं, तो ये दिन अच्छा है, लेकिन इस दिन आप शोरूम में जाकर नई जो कार या बाइक खरीदना चाहते हैं उसे आप देख सकते हैं, उसका आप सौदा कर सकते हैं और ख़रीदें आप एक दो दिन बाद, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। क्योंकि ये आपकी इच्छा है कि आप ये ख़रीदना चाहते हैं, लेकिन आप इसका चुनाव कर सकते हैं, आप इसकी पेशी दे सकते हैं, लेकिन आप एक दो दिन रुकें तो अच्छा होगा। उसके बाद आप ख़रीदें तो ये आपके जीवन के लिए बेहद खुशियाँ लेकर आएगी। ताकि क्योंकि इन दिनों में आपकी जो वाणी है वो अच्छी नहीं रहेगी, कटुता वाणी में रहेगी और स्थितियाँ भी बेहद अनुकूल नहीं रहेंगी। तो कोशिश करें कि ना खरीदें। इस समय आप बुध के राशि परिवर्तन का प्रभाव भी देख सकते हैं। बुध का जो ये गोचर है ये आपके चौथे भाव पर होगा, जो कि सुख का भाव है, माता का भाव है, और इससे आपको अपनी माता का साथ मिलेगा। माता की तरफ से कुछ आपको अच्छी खबर मिल सकती है, आपको सुख प्राप्त होगा, खुशी का अनुभव होगा। और जब आपकी माता की सेहत खराब थी तो अगर अब माता की सेहत खराब है, कोई परेशानी चल रही है, तो उसमें भी सुधार होता हुआ दिखाई देगा।
इस समय धन प्राप्ति का योग भी आपके लिए बना हुआ है, क्योंकि ये सुख का भाव भी है तो सुख की प्राप्ति भी आपको हो सकती है। और सुख की प्राप्ति कैसे होगी? धन से होगी। तो आप कुछ ऐसा इन्वेस्टमेंट करने के बारे में भी सोच सकते हैं जो आगे आने वाले समय में आपको अच्छा लाभ दिला सकता है, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना है। अब हम बात करते हैं प्रेम जीवन के बारे में। प्रेम जीवन आपका कैसा रहेगा? तो अगर आपकी शादी को लेकर कोई बातचीत चल रही है, कहीं आपके विवाह की बातें चल रही हैं, तो ये दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आज आपके विवाह में जो बाधाएं आ रही थी वो बाधाएं समाप्त हो जाएंगी और आपके विवाह की आज डेट भी फाइनल हो सकती है, जिसकी खुशी आपको बेहद मिलने वाली है। तो आज अपनी इस खुशी को आप एंजॉय करें और जो विवाहित लोग हैं उनके लिए भी दिन आज दिन आज अनुकूल रहेगा। बस अपने साथी की भावनाओं की कदर आपको करनी होगी, अपनी वाणी पर जो कटुता है उस पर थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। बाकी ऐसी कोई परेशानी वाली बात नहीं दिखाई दे रही है जो आपको बहुत परेशान करे। जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। परिवार का माहौल भी आज आपके अच्छा रहने वाला है। इस समय अगर पैतृक संपत्ति को लेकर कोई विवाद चल रहा है तो उसके लिए आपको थोड़ा संयम रखना होगा। इस विवाद की स्थिति में आप अपने आप पर काबू रखेंगे तो अच्छा होगा। आने वाले दिनों में जैसे ही चंद्रमा की स्थिति अनुकूल होगी तो आपको परिणाम भी अच्छे देखने को मिलेंगे। इन दिनों में आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना होगा, आपको अनैतिक चीज़ों से बचकर रहना होगा, जैसे जुआ खेलना, सट्टेबाजी करना, तो इन चीज़ों से आपको ज़रूर दूर रहना होगा, वरना आप नुकसान भी करा सकते हैं। आप किसी अच्छे कार्य के लिए यदि जा रहे हैं तो आप अपने बुजुर्गों का आशीर्वाद लेकर बाहर निकलें, या आपके घर में कोई छोटी बच्ची है तो उस बच्ची के पैर छूकर आशीर्वाद लेकर आप निकलें। कोई डील फाइनल करनी है तो भी, और किसी अच्छे काम के लिए जा रहे हैं तो भी आप देखेंगे कि आपका जो कार्य है वो ज़रूर पूरा होगा। निश्चित तौर पर आपका वो कार्य सफलता देने वाला होगा। तो इस इन कार्य को आप करके देखें। ये छोटे कार्य होते हैं, छोटी चीज़ें होती हैं, लेकिन बहुत अच्छे काम बनाती हैं ये चीज़ें। अब बात करते हैं आपकी शिक्षा के बारे में, इसकी शिक्षा के लिए कैसा रहेगा। तो शिक्षा आपकी अच्छी है, लेकिन मेहनत आपको करनी पड़ेगी। इस समय मेहनत पर आपको, शिक्षा पर आपको अधिक मेहनत करनी होगी, तभी आपको कामयाबी मिल सकती है। तो अपने एजुकेशन को लेकर सीरियस हो जाएं और उस पर अधिक से अधिक ध्यान देने की कोशिश करें। हायर एजुकेशन वाले लोगों के लिए भी इस समय अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरी होगा। आप, आप पढ़ाई है या आपके कोई प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, कोई सेमिनार चल रहा है, तो अधिक से अधिक ध्यान आप देंगे तो ही आप आगे बढ़ पाएंगे, क्योंकि आपकी जो मानसिक स्थिति होगी वो आपको ठीक से समझने नहीं देगी। निर्णय लेने की क्षमता बहुत अच्छी नहीं होगी इन दिनों में, तो आपको पूरा ध्यान रखना होगा अगर आप जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं।
अब बात करते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में कि आपका स्वास्थ्य इन दो दिनों में कैसा रहने वाला है। तो आप शारीरिक श्रम इस समय अधिक करेंगे जिससे तनाव की स्थिति बन सकती है। इसके लिए आप आराम करने की कोशिश करें, अधिक आराम करें जिससे तनाव कम हो सके और जो थकान आपके शरीर में है वो कम हो सके। इसके साथ ही मांसपेशियों से संबंधित कोई परेशानी आ सकती है या जोड़ों से संबंधित परेशानी भी आ सकती है। इसके लिए हल्का हल्का व्यायाम करना आप शुरू कर दें। व्यायाम करेंगे तो अच्छा रहेगा। अगर आप बाइक चलाते हैं, गाड़ी चलाते हैं तो ध्यान रखें, एक तो बाइक चलाते समय हेलमेट का प्रयोग आप निश्चित तौर पर करें, बिल्कुल करें, जिससे आप आने वाली किसी भी तरह की घटना से बच सकें। ये आपकी सेफ्टी के लिए होता है, इसीलिए जो यातायात के नियम होते हैं उनका पालन सभी को करना चाहिए, हम सभी को करना चाहिए। तो यातायात के नियमों का पालन करते हैं तो किसी भी चीज़ से आप बच सकते हैं। तो आपको जो वाहन है वो सावधानी पूर्वक इन दो दिनों में चलाना होगा ताकि आप कैसी भी चीज़ से बच सकें। ये आपकी सेफ्टी के लिए ही है। तो दोस्तों, ये हमने जाना दो दिनों को राशिफल के बारे में। अगली वीडियो में मिलेंगे अगले दो दिन के राशिफल के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।